अस्सलाम वालेकुम जी। सो लास्ट लेसन में कुछ चीज़ें हमारी मिसिंग थी and we really want to continue those things और हम इस लेसन में उन्हीं चीज़ों को डिस्कस करेंगे थोड़ी सी डिटेल में। आ, तो कलर वाला सेक्शन इसको अंडरस्टैंड करेंगे, इसके अलावा shapes टूल को और Direct selection tool और सिलेक्शन टूल में क्या डिफरेंस है, और इसके अलावा जी पैराग्राफ में जाके कुछ अलाइनमेंट की प्रॉपर्टीज़ को ज़रूर देखेंगे। और ये वो सारी चीज़ें हैं जो कि हमें असिस्ट करेंगी अपने कंटेंट को बेहतर तरीके से प्रेजेंट करने के लिए। सो, यहाँ पे हमने लास्ट लेसन में अपने टेक्स्ट के, अपने कंटेंट के कलर को चेंज किया था। सो, अब हम चाहते हैं कि हम बैकग्राउंड के कलर को चेंज करें। सो, मैं इस स्केयर पे क्लिक कर रहा हूँ और मैं अपने इस सेक्शन में आता हूँ जहाँ से हमने अपने कंटेंट के कलर को चेंज किया था। सो, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखिएगा कि अगर आप अपने स्केयर का कलर चेंज करना चाहते हैं तो इसकी सिलेक्शन ज़रूरी है। अगर आप अपने कंटेंट का कलर चेंज करना चाहते हैं तो इसकी सिलेक्शन ज़रूरी है। अगर आप सिलेक्शन के बगैर कलर्स को चेंज करेंगे सो यहाँ पे आपके कैनवस के ऊपर किसी चीज़ पे कोई इफ़ेक्ट नहीं आएगा। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जिस भी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ को चेंज करना चाहते हैं उसकी सिलेक्शन ज़रूरी है। सो, यहाँ पे मैं बैकग्राउंड स्केयर इस पर क्लिक कर रहा हूँ। इसके बाद मैं सेक्शन में आता हूँ और यहाँ पे अगर मैं होवर करूँ तो ये आपको फिल कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ नज़र आएगा। और अगर ये मैं जो नीचे वाला बॉक्स है जो आपको सिर्फ आउटलाइन नज़र आ रही है, इसके ऊपर आपको stroke लिखा हुआ नज़र आएगा। So what the stroke is and what the fill is. इसी स्केयर पे क्लिक करता हूँ और इस stroke वाले बॉक्स पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और इसके बाद मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ। सो मैं अपने इस सर्कल को मूव करता हूँ रेड की तरफ। So this is very sharp red. मैं यहाँ से ओके प्रेस करता हूँ तो अगर आप गौर से देखें तो इसका जो फिल है दैट इज़ ब्लैक और इसका जो stroke है दैट इज़ रेड. अब ये रेड आपको नज़र क्यों नहीं आ रहा? So let's click outside the canvas और इसको मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ। सो, अब आपको एक मेजर डिफरेंस नज़र आ रहा है कि stroke इसने कहाँ पे अप्लाई किया और ब्लैक कलर इसने कहाँ पे अप्लाई किया, दैट इज़ फिल. अगर हम stroke का कलर चेंज करना चाहते हैं so double click on it और इसके बाद हम यहाँ से इसको कोई भी कलर असाइन कर सकते हैं। अब ये देखें, यहाँ पे मैंने भी यही गलती की कि मैंने इस shape को सेलेक्ट नहीं किया और कलर चेंज कर दिया तो वो उसने उसको यहाँ पे अप्लाई नहीं किया। So click on the shape, उसके बाद इसको डबल क्लिक करें और उसके बाद अपनी अपने कलर्स को चेंज करें। सो प्रेस ओके और यहाँ पे जो हमने चेंज किया वो उसने यहाँ पे अप्लाई कर दिया।
सो, अगर मैं चाहता हूँ कि जो मेरा फिल है वो ग्रीन हो जाए और जो मेरा stroke है वो ब्लैक हो जाए, तो ये ऊपर आपको एक छोटा सा एरो नज़र आ रहा है, तो इसका मतलब है ये कलर्स को स्विच कर देगा, कलर्स को स्वैप कर देगा। सो ये stroke को फिल बना देगा और फिल को stroke बना देगा। सो अगर मैं इस पर क्लिक करूँ, सॉरी, ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन करें और उसके बाद इस पर हम क्लिक करते हैं, इसको थोड़ा सा जूम आउट करते हैं। सो यहाँ पे अगर आप लोग देखें, सो नाउ अब ये क्या कर रहा है, इसने stroke को ब्लैक कलर असाइन कर दिया और फिल को ग्रीन कलर असाइन कर दिया। मैं दोबारा इसकी सिलेक्शन कर रहा हूँ, हम इसको दोबारा से यहाँ से स्विच करते हैं, इसको स्वैप करते हैं कलर्स को, और इसके बाद हम कहते हैं कि we do not need the stroke of this object. तो उसके लिए बड़ा आसान सा तरीका है कि पहले अपने stroke पे क्लिक करें। ये देखें आपको यहाँ पे पता चल रहा होगा कि इस वक्त जो फिल वाला बॉक्स है, ये जो आइकॉन है ये सामने है और stroke वाला आइकॉन इसकी बैक साइड पे है। तो अगर आपने किसी भी स्पेसिफिक फिल को या stroke को ख़त्म करना है तो पहले उसको सामने लेकर आएँ। तो मैं इस stroke पे क्लिक कर रहा हूँ, ये इसका आइकॉन सामने आ गया और इसके बाद आपको यहाँ पे एक वाइट बॉक्स नज़र आ रहा है और इसके ऊपर एक रेड लाइन है और इस पे देखें वो आपको शो कर रहा है this is represented as none. So अगर मैं इस ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन करूँ, इसके stroke को सामने लेकर आया हुआ और इसके बाद मैं इस नन पे क्लिक करता हूँ, सो इसने इस ऑब्जेक्ट का stroke ख़त्म कर दिया। सो अगर आप दोबारा इसको stroke असाइन करना चाहते हैं, आप इस पर डबल क्लिक करें और आप कलर्स चूज़ कर सकते हैं। सो हम इसके स्केयर का कलर चेंज करना चाह रहे थे, लेकिन हम ये भी चाहते थे कि हम इस पैनल को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करें कि ये कलर्स कैसे काम करेंगे। सो हम फिल पे दोबारा से डबल क्लिक कर रहे हैं और यहाँ से let's choose something this, sorry, तो ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन करें और इसके बाद हम दोबारा से अपने कलर को चूज़ करते हैं। राइट जी। सो ये हमारा जो बैकग्राउंड था इसका कलर इसने चेंज कर दिया। तो हम आगे चलते हैं और अपने shape tool को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हैं। सो हम कैनवस से थोड़ा सा बाहर आ जाते हैं। सो यहाँ पे आपको टेक्स्ट के नीचे एक स्केयर और एक रेक्टेंगल बना हुआ नज़र आ रहा है। सो और इस टूल के साथ आपको एक छोटा सा एरो बना हुआ नज़र आ रहा है। तो ये जितने भी टूल्स हैं जिनके साथ आपको छोटे छोटे एरोज़ नज़र आ रहे हैं, इसका मतलब है ये एक सिंगल ऑप्शन नहीं है, बल्कि सिमिलर ऑप्शंस को इस एक आइकॉन के अंदर उसने प्लेस किया हुआ है। सो वो बाकी ऑप्शंस आपको कैसे नज़र आएंगी? So tap and hold on this icon, तो बाकी आपको सिमिलर जो टूल्स हैं वो आपको टैप एंड होल्ड करने से नज़र आएंगे। सो अगर हम एक सर्कल बनाना चाहते हैं तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पे ड्रॉ कर सकता हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि इक्वल डायमेंशंस में, इक्वल रेशोज़ में सर्कल ड्रॉ हो, तो उसकी प्रैक्टिस हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करें और उसके बाद आप ड्रॉ करेंगे तो ये इक्वल डायमेंशन में आपकी शेप को ड्रॉ करेगा। ये हमारा सर्कल ड्रॉ हो गया। आप सिलेक्शन टूल पे आते हैं, इसके बाद आपने ये ऑब्जेक्ट ऑलरेडी सेलेक्ट किया हुआ है, आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं, सो आपने इस फिल पे आकर डबल क्लिक किया और इसके बाद आप यहाँ से कोई भी कलर इसको असाइन कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि ये शेप टूल्स हैं, आ, इसके बाद Direct selection tool और सिलेक्शन टूल में क्या डिफरेंस है। सो यहाँ पे मैं एक रेक्टेंगल टूल क्रिएट कर रहा हूँ। रेक्टेंगल टूल से हम एक स्केयर बनाते हैं। इसका लेट्स से हम कलर थोड़ा सा ब्लैक कर लेते हैं। सो, हम ज़्यादा जो काम कर रहे हैं अभी तक वो हम सिलेक्शन टूल से ही कर रहे हैं। हमने अपने टेक्स्ट को मूव करना था, हमने इसके हैंडल्स को चेंज करना था, इसके अलावा हमने अपने ऑब्जेक्ट्स की सिलेक्शन करनी थी, तो हम सारा कुछ अपने सिलेक्शन टूल से ही कर रहे थे। अभी तक हमने Direct selection tool को यूज़ नहीं किया था। सो Direct selection tool कैसे डिफ़र है सिलेक्शन टूल से? सो सिलेक्शन टूल जब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ ये एक्टिवेट हो गया। इसके बाद मैं इसको रीसाइज़ कर सकता हूँ और इसकी पोजीशन को चेंज कर सकता हूँ, राइट? या इसकी शेप को मैं चेंज कर सकता हूँ, इसकी शेप को डिस्टॉर्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल आपको स्केयर नहीं चाहिए, आपको रेक्टेंगल चाहिए, तो मैं यहाँ से इसके हैंडल्स को मूव करके इसकी शेप को भी चेंज कर सकता हूँ। सो ये मेरा काम है सिलेक्शन टूल से। Direct selection tool क्या करेगा? अच्छा, मैं सिलेक्शन टूल से इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आप देखें आपने सिलेक्शन टूल से ऑब्जेक्ट जो सेलेक्ट किया हुआ है उसके जो एंकर पॉइंट्स हैं, ये जो हैंडल्स आपको नज़र आ रहे हैं, they are white in colour. लेकिन जब मैं Direct selection tool पे क्लिक करूँगा so they are blue in colour. और मैं किसी भी एंकर पॉइंट को क्लिक करता हूँ, सो इस वक्त मेरा सिर्फ एक एंकर पॉइंट सेलेक्टेड है। अगर आप बाकियों को देखें they are white in colour and they are not selected. So मैं इस एंकर एक पॉइंट को क्लिक करके इसको सेलेक्ट करके मैं इसको मूव कर सकता हूँ और मैं बड़ी इंटरेस्टिंग सी शेप्स ड्रॉ कर सकता हूँ अपने इस Direct selection tool की मदद से। सो ये हमने एक ट्रायंगल क्रिएट कर लिया, सिंपल अपने स्केयर को डिस्टॉर्ट करके, उसकी शेप को ख़राब करके। सो हम इसको वापस ले आते हैं।
अगर हम इन दो पॉइंट्स को मूव करना चाहते हैं सो हम इन दो पॉइंट्स की सिलेक्शन करेंगे। सो अब आप ये देखें कि ये दोनों anchor points they are blue in colour, और अगर अब मैं इसको मूव करता हूँ सो अब ये दो पॉइंट्स मूव हो रहे हैं, लेकिन जो नीचे वाले पॉइंट्स थे they are not moving. So आप कुछ इस तरह की इंटरेस्टिंग shapes भी बना सकते हैं। अगर हम सर्कल के ऊपर आते हैं, इसको मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, इस वक्त इसके चारों पॉइंट्स, चारों एंकर पॉइंट्स सेलेक्टेड हैं, तो मैं एक पे क्लिक कर रहा हूँ और मैं इसको यहाँ से मूव कर सकता हूँ। सो अगर मैं इसको थोड़ा सा ऊपर मूव करूँ, सो हमने सिर्फ सर्कल से we have drawn an egg, एक अंडा डिज़ाइन कर लिया सिर्फ Direct selection tool की मदद से। थोड़ा सा आगे मूव करते हैं जी, हम पैराग्राफ की प्रॉपर्टीज़ को देख लेते हैं जो कि that are also very important. यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जब हमने टेक्स्ट लिखा that was left aligned, लेकिन हम चाहते हैं कि हमारा जो कंटेंट है वो हमारे कैनवस के राइट साइड पे अलाइन हो। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मैंने अपने इस टेक्स्ट की सिलेक्शन की, मैं यहाँ पे पैराग्राफ प्रॉपर्टीज़ पैनल में गया, मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ पे आप देखें कि align left by default selected है। मैं चाहता हूँ कि राइट अलाइन सेलेक्ट हो जाए। तो अब आप देख सकते हैं कि जो मेरा कंटेंट है, जो मेरी कोटेशन है, that is right aligned. बिल्कुल ऐसे ही हम अपने जो ऑथर का नाम है इसको भी राइट अलाइन कर सकते हैं और अपने सिलेक्शन टूल से इसको मूव कर सकते हैं राइट साइड के ऊपर। So this is how you can change the alignment of your content. This is how you can draw shapes. This is how you can change colors. और selection tool और direct selection tool में क्या difference है and how the powerful the direct selection tool is. So इस चीज़ की प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। चीज़ें देखने में बहुत सिंपल हैं, लेकिन जब तक आप इनको यूज़ नहीं करेंगे you will not get the real understanding of these things. Get your hands dirty with these tools, with these options. So let's meet in the next lesson. Thank you so much for your time.